Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31 Tech। तो फ्रेंड्स, आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है YouTube schedule video. मैं आपको इसके बारे में सारी जानकारी दूंगा कि YouTube schedule video क्या है, इसे क्यों यूज़ करते हैं और इसे कैसे यूज़ करते हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली हर एक वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि YouTube schedule video क्या है। तो जैसा कि आपको नाम से भी पता लग रहा होगा कि इसमें हम अपनी YouTube की वीडियोस को शेड्यूल कर सकते हैं। अब सेकंड पॉइंट की बात कर लेते हैं कि हम इसका यूज़ क्यों करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक रेगुलर यूट्यूबर हैं और रेगुलर अपनी वीडियोस को यूट्यूब पर अपलोड कर रहे हैं, लेकिन आपको कहीं 3-4 दिन के लिए बाहर जाना पड़ जाए तो आप सोचेंगे कि अब मैं अपनी वीडियो को कैसे डालूंगा, आपके पास टाइम ही नहीं है। तो फ्रेंड्स, हम YouTube schedule video की हेल्प से अपनी वीडियो को शेड्यूल कर लेते हैं और जिस टाइम और जिस दिन हम अपनी वीडियो को डालना चाहते हैं उसी दिन वो पब्लिक होती है। और अब इसमें थर्ड पॉइंट है कि YouTube schedule video को कैसे यूज़ करते हैं। तो उसके लिए चलते हैं हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें मैंने Google Chrome open किया हुआ है, आपको भी ओपन कर लेना है। और इसमें हमें यहाँ ऊपर टाइप करना है www.youtube.com और इससे एंटर करना है। और यहाँ से हमें अपने चैनल के अंदर लॉगिन कर लेना है। मैंने एक डमी चैनल से लॉगिन किया हुआ है। उसके बाद हमें यहाँ पे राइट कॉर्नर में ऊपर इस आइकन पे क्लिक करना है अपने, और यहाँ से हमें YouTube studio के अंदर जाना है। YouTube studio के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे क्रिएट का एक ऑप्शन दिखाई देगा, जहाँ से हम अपनी वीडियो को डालते हैं इसके अंदर। तो हमें इस क्रिएट पे क्लिक करके और अपनी अपलोड वीडियो, यहाँ पे हमें अपनी जो भी वीडियो हम डालना चाहते हैं, ठीक है, वो हमें पहले यहाँ पे अपलोड कर लेनी है। तो मैं इसमें जल्दी से एक छोटी वीडियो अपलोड कर लेता हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक डमी वीडियो अपलोड कर दिया आपको सिखाने के लिए। तो मैं अब आपको बताता हूँ इसे कैसे शेड्यूल करते हैं हम। तो यहाँ पे लास्ट ऑप्शन जो है विजिबिलिटी का, आप इसमें सबसे पहले डिटेल्स में इसमें सब कुछ फिलअप कर लेना जैसे आप अपलोड करते हैं रेगुलर, ठीक है। उसके बाद मैं आपको डायरेक्ट ये ऑप्शन बताता हूँ शेड्यूल वाला। इसे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे आपको एक शेड्यूल का ऑप्शन दिखाई देगा। तो आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको डेट पूछेगा ये आपसे, ठीक है, कि आप इसे कब करना चाहते हैं, और टाइम जोन पूछेगा कि आप किस टाइम इसे पोस्ट करना चाहते हैं। तो हमें सबसे पहले इस डेट पे क्लिक करना है। हम इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने सब कुछ खुल गया है। कितनी भी डेट को हम यहाँ पे अपलोड करना चाहते हैं वो हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं 10 ही रखता हूँ इसे, ठीक है। आप कोई भी डेट रख सकते हैं, आप टाइम चुन सकते हैं, आप किस टाइम करना चाहते हैं। आप जिस भी टाइम इस पर अपलोड करना चाहते हैं वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं।
तो यहाँ से आपको पता लग गया हम टाइम और डेट कैसे सेलेक्ट करते हैं। तो आप अगर 2-4 दिन के लिए कहीं भी बाहर जाते हैं तो आप यहाँ से शेड्यूल कर देंगे, ठीक है। इस शेड्यूल पे क्लिक करके रखेंगे और यहाँ से इसे शेड्यूल पे क्लिक कर देंगे नीचे। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये इतने टाइम पे इतनी डेट को ये ऑटोमेटिक पब्लिक हो जाएगी। इस तरीके से आप अपनी यूट्यूब वीडियो को शेड्यूल कर सकते हैं। इसमें एक चीज़ और बता देता हूँ मैं आपको, यहाँ पे आप कंटेंट पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी आपको ये शो होगा। ये देख सकते हैं आप, विजिबिलिटी इसकी शेड्यूल की हुई है कि ये इतने टाइम पे इतनी डेट को अपने आप पब्लिक हो जाएगी। अभी ये प्राइवेट है, देख सकते हैं आप, शेड्यूल हुआ हुआ है। तो आप इस तरीके से जितनी चाहें उतनी वीडियो यहाँ पे अपने टाइम और डेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे शेड्यूल कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपने ये अच्छे से सीख लिया होगा कि आप अपनी YouTube की वीडियो को कैसे शेड्यूल कर सकते हैं और अपने टाइम और अपने डे के अकॉर्डिंग उसे अपलोड कर सकते हैं YouTube पे। अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी या क्वेश्चन है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.